एक हेलो इस में आनमीका मेरी किचिन में आप सभी का श्भागत हैं आज में दिवाली के चोखाँ की रेषपी लेकर आई हूं मैं किसे बि jsivo इसका एक महत्व ही अलग होता है तो फ्रिंट्स इसे कहीं पे जीमीकंद, कहीं पे ओल, कहीं पे शूरंग नाम से जाना जाता है इस रेस्पी को बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी होता है तो इस रेस्पी को आप लाश्ट तक देखिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सेड कीजिए और कॉमेंट करना मत भूलिए तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं ओल का चोखा बनाने के लिए हमने यहाँ पे 400 ग्राम ओल लिया है तो इसे हम कहीं कहीं शूरंग नाम से जानते हैं कहीं पे इसे जीनी कंग के नाम से जाना जाता है पर बिहार में इसे ओल के नाम से जाना जाता है यह ओल की चोखा दिवाली पे खाश कर हर घड में बनाया जाता है इसका एक महत्व होता है तो हम आज आप लोगों को ओल का चोखा बनाना बताएंगे ओल का हमने छिलका हटा लिया है, इसमें डालने वाले इंग्रिडियन्स आपको बता देते हैं, शर्षो का तेल, निम्बो जिसका हम राशी उज करेंगे, चार कली लहसुल को हमने बाड़िक बाड़िक काट लिया है, दो हरी मिर्च को हमने बाड़िक काट लिया है, अधरक को इतने ingredients का यूज करते हैं, सबसे पहले हम एक दूसरे बॉल में ये ओल को ले लेंगे, और एक चाकू की मदद से इसके हम छोटे-छोटे pieces कर लेंगे, यानि कि हमें ज्यादा बड़ा भी नहीं चाहिए और ज्यादा छोटा भी नहीं चाहिए, ऐसे हम इसके pieces कर लेंगे, एक बात ध्यान में रखना है, इसको काटने पे थोड़ी सी खुझवी हाथ में होती है, उसके लिए क्या करना है, या तो अपनी मू का रश या शर्शो का तेल में हाथ में मल लीजिए, उससे खुलाहट नहीं होती है, तो चलिए अब हम गैस के तरफ चलते हैं, हमने गैस पे प्रेसर कुकर रख लिया है, इसमें हम ओल को डाल देंगे, और एक लास पानी डालेंगे, पानी डालने के बाद हम धकन लगा देंगे, धकन हमने लगा लिया, अब हम गैस को अन करके और इसे हम चार से पाच भी शिल उबाल लेंगे, पहले हम दो भी शिल तेज फ्लेम पे उबालेंगे, फिर हम मेडियम करके इसे उबलने देंगे, यानि कि ओल अच्छे से उबल जाना चाहिए, हमने कूकर में पाच भी शिल लगा लिया है, अब हम प्रेस के फ्लेम को आउप कर लेंगे, और इसके टेयर को निकलने देंगे, प्रेसर कूकर से गैस निकल चुका है, अब हम कबर को खोलेंगे, तो हम आपको शूरंग चेक करके बता दे रहें हैं, यानि कि ओल को अच्छे से उबल चुका है अपना, इसे हम एक बॉल में निकाल लेंगे, क्योंकि हमें गरम-गरम शुदंग को ही मैश करके इसकी चोखा बनाने हैं, ठंधा होने पर ये थोड़ा सा हाड होने लेगता है, हमने ओल को बॉल में निकाल लिया है, अब हम किसी फोक से या हाड चममच हो, आपके पास जो भी अब लेवल हो, उससे ऐसे प्रेस करते हुए, इसे एकदम चोखा जैसे मैश लेना है, ये बहुत आसानी से मैश जाता है, तो हम इसे प्रेस करते हुए, सभी ओल को मैश लेंगे, तो आप देख सकते हैं, गरम-गरम ओल को हमने फोक की मदद से एकदम बढ़ियां से चोखा का रूप दे दिया है, इसे अच्छे से मसलना जरूरी है, ठंडा होने पर आप हाथ भी लगा सकते हैं, लेकिन आप ही गर हैं, तो हमने फोक यूज गिया है, अब हम इसमें डालेंगे श्वाद के अनुशार, नमक, शर्षो का तेल इसमें बहुत ही इंग्रिनेश खास है, इसके बिना चोखा का श्वाद नहीं आता है, अगर आपके पाद शर्षो का तेल वाला आशार हो, तो उसका भी तेल डाल पाने से श्वाद बढ़ जाता है, तो हमने दो चम्मच इसमें शर्षो का तेल डाल दिया, अब हम इसमें बाड़ी कटा हुआ लहिशू डालेंगे, इस सारे इंग्रिजिन्स जो है, चोखा के श्वाद को बहुत ही बढ़ाने वाला होता है, हरी मीच, अधरत, धनिया पत् अधरत, चोखा के श्वाद बढ़ जाता है, अब हम इसमें डालेंगे निम्बू का रस, तो यहां पे आप अम्चुद बॉडर, या अचाड जो आम का अचाड होता है, उसका मशाला भी डालके इसमें खटाश ला सकते हैं, उससे बाड़ा है, उससे बाड़ा होता है, उस इसका श्वाद बढ़ियां होता है, यहां पे हम निम्बू का रस डालेंगे, शीट को हम निकाल देंगे, और अच्छे से हम निम्बू नी चोड़ लेंगे, बड़ी निम्बू है तो हम आधा नी चोड़ रहे हैं, खोटी निम्बू हो तो आप इत निम्बू यूज कर ल तो ये तयार हो गया अपना ओल का चोखा शूरन का चोखा बनकर तैयार है यानि की ओल का चोखा तो ये बिहार एश्पेशल दीवाली एश्पेशल ओल का चोखा है इसे आप जरूर ट्राइ कीजिए अगर आज की मेरी ये रेश्पी आपको अच्छी लगे तो मेरे सेनल को लाइक कीजिए शब्स्ट्राइब कीजिए सेयर कीजिए और कमिन करना मत भूली धन्यवाद